Hello friends, welcome you all in your YouTube channel Sunshine Shorthand. अब तो स्किल टेस्ट ओवर हो चुका है SSC Stenographer का और मैटर भी इस बार सभी लोगों ने बताया कि इजी था। इस वीडियो में जो मैं कट ऑफ का एनालिसिस करूँगा उसमें मैंने अप्रॉक्स वैकेंसी 3500 मान के ये एनालिसिस किया हुआ है। तो इस वीडियो को स्किप करके ना देखिएगा, क्योंकि अगर आप स्किप करके देखेंगे तो आपको ये वीडियो समझ में नहीं आने वाली है। बहुत से लोग मुझसे टेलीग्राम पे मैसेज करके पूछ रहे थे कि मेरे 108 नंबर है, मेरे 150 नंबर हैं, मेरे क्या चांस हैं, मुझे कौन सा डिपार्टमेंट मिल सकता है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि सबके लिए एक कॉमन वीडियो बना देता हूँ। अब बात करते हैं सबसे पहले 2022 में हुए रिटन एग्ज़ाम की। तो एग्ज़ाम होने के बाद से ही सब बोलने लगे कि पेपर का लेवल बढ़िया है, कट ऑफ लो जाएगी। फिर उसके बाद कुछ आरटीआई रिप्लाई द्वारा ये पता लगा कि वैकेंसी अप्रॉक्स 3000 प्लस हैं। तो इससे तभी पता चल गया था कि रिटन एग्ज़ामिनेशन की कट ऑफ लो जाएगी। फिर इसके बाद हुआ स्किल टेस्ट 15 फरवरी को, जो कि बहुत सारी हुई प्रॉब्लम्स की वजह से कैंसिल हो गया। दोबारा स्किल टेस्ट हुआ 10 मार्च को, जिसमें पिछली बार की तरह नॉन मैगजीन मैटर ना बोलकर एज़ यूजुअल कैलाश चंद्रा का डिक्टेशन बोला गया, जिसे मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ने इजी रेट किया है। अब इसमें प्रोसेस समझिए पहले। अब इसका स्किल टेस्ट का रिज़ल्ट नहीं आएगा पहले, बल्कि अब डायरेक्ट फाइनल रिज़ल्ट आएगा। लेकिन फाइनल रिज़ल्ट के पहले प्रेफरेंस फॉर्म को भरने का लिंक एक्टिवेट किया जाएगा और ऐसा अनुमान है कि अप्रैल के फर्स्ट वीक से पहले तक आ जाना चाहिए ये लिंक, जिस जो ये प्रेफरेंस फॉर्म वाला लिंक है, ये मतलब अप्रैल के फर्स्ट वीक से पहले या फिर मार्च के लास्ट वीक तक आ जाना चाहिए। सबसे मेन खेल इसमें यह है कि इसमें अभी तक ऑफिशियली ये नहीं बताया गया है कि एक्चुअल वैकेंसी कितनी है इसमें। तो जो प्रेफरेंस फॉर्म आएगा तो उसके पहले ही SSC ऑफिशियली ये बताएगा कि इस बार वैकेंसी कितनी है। अब बात करते हैं फाइनल रिज़ल्ट कब तक आएगा। तो ये सब प्रोसेस कंप्लीट होने में लगभग अप्रैल का सेकंड वीक तक का टाइम लग जा लग सकता है। उसके बाद most probably April last week और मई के फर्स्ट टेन डेज़ में रिज़ल्ट आने की पूरी संभावना है। अब बात करते हैं कट ऑफ, जिसके लिए आप सभी लोग परेशान हैं। जो 10 मार्च का स्किल टेस्ट हुआ तो उसको देखते हुए लग रहा है कि अब कट ऑफ थोड़ा सा बढ़ने के चांसेस हैं। अगर 15 फरवरी वाला कैंसिल ना होता तो कट ऑफ बहुत लो रहती, क्योंकि मैटर भी उसमें टफ था और स्पीकर और कीबोर्ड जैसी काफ़ी प्रॉब्लम्स थी। लेकिन अब जो स्किल हुआ वो काफ़ी इजी था और कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई इस बार।
इससे ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा कट ऑफ बढ़ जाएगी, लेकिन हाँ चार पाँच नंबर का डिफरेंस अब देखने को मिलेगा Final cut off में। अब मैं आपको कट ऑफ बता देता हूँ जो मैंने बनाया है। मैं पहले ही बता दूँ, ये सिर्फ एक प्रेडिक्शन है जिसको मैंने लास्ट ईयर के डेटा कलेक्ट करके और भी बहुत सारी चीज़ों को देखते हुए बनाया है, और अभी तक अटेंडेंस और वैकेंसी की कोई भी सही जानकारी नहीं है। तो ये कट ऑफ मात्र एक एजम्पशन है जो कि last year data, skill test matters और कुछ रीजंस के अटेंडेंस को देख के मैं बना रहा हूँ। और अगर कोई भी ये बोले मैं एकदम कट ऑफ बता ही दूंगा, मेरी बताई गई कट ऑफ एकदम सही ही जाएगी, तो ऐसा ऐसे लोगों से थोड़ा दूर ही रहिए। मैंने ये कट ऑफ पैंतीस सौ की वैकेंसी को बेस मान के बनाई है। पहले बात करते हैं ग्रेड सी के कट ऑफ की। तो ग्रेड सी में जनरल की 138 टू 142 सेफ जोन हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि आपका इससे कम है तो आपका नहीं होगा, इससे कम है फिर भी आपका चांस है। ये सिर्फ मेरी एक प्रेडिक्शन है, क्योंकि टोटल आपका डिपेंड करता है वैकेंसी पे कि कितनी वैकेंसी है, और वैकेंसी के बारे में अभी तक कोई जानकारी है नहीं सही सही। जनरल का ये हो गया 138 टू 142, ओबीसी का 136 से 139 के बीच में, EWS 135 to 138, SC 118 to 122 and ST 110 to 112। ये हो सकती है आपकी ग्रेड सी की कट ऑफ। और ग्रेड डी की कट ऑफ की बात करें तो ग्रेड डी में यूआर की 127 टू 132 के बीच में रहने का अनुमान है, ओबीसी की 124 टू 128, ईडब्ल्यूएस 122 से लेके 126 के बीच में, SC 115 to 118 and ST की 107 से 110 तक। ये है कट ऑफ मेरे अकॉर्डिंग। अगर आप इस कट ऑफ के अंदर आ रहे हैं तो अच्छी बात है, और अगर नहीं आ रहे हैं तो परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। अभी ये ज़रूरी नहीं है कि ये कट ऑफ यही कट ऑफ जाएगी, क्योंकि ये तो एक प्रेडिक्शन मात्र है। अभी तक वैकेंसी का कोई अता पता नहीं है, तो कट ऑफ बताना बहुत ही टफ काम है विदाउट वैकेंसी की नॉलेज हुए। तो सही कट ऑफ तभी पता चल सकती है जब टेंटेटिव वैकेंसी SSC रिलीज़ कर दे। बाकी कट ऑफ कोई भी नहीं बता सकता है, सब अपना अपना तुक्का मार रहे हैं। इसलिए मैं यही कहूँगा कि इन सारी वीडियो से दूर रहकर आप अपने नेक्स्ट एग्ज़ाम की तैयारी करें आप लोग, और यहाँ नहीं होगा तो कहीं और होगा। अगर मेहनत में ईमानदारी है तो सिलेक्शन ज़रूर होगा। ये हो सकता है कि थोड़ी देर से हो, लेकिन होगा ज़रूर, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है। इन्हीं शब्दों के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ और फिर मिलूँगा किसी नए वीडियो में एक नए और सकारात्मक सोच के साथ। तो इस कट ऑफ एनालिसिस पे आप क्या सोचते हैं, अपना बहुमूल्य कमेंट ज़रूर करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो या मेरी कही गई बातों से आप संतुष्ट हैं तो वीडियो को लाइक करके मेरा मोटिवेशन ज़रूर बढ़ाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे ऐसी ऑथेंटिक वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। हमारे ग्रुप से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में Telegram Group का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप डायरेक्ट मुझसे जुड़ सकते हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए हृदय की गहराइयों से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय बजरंगबली।
क्या चाहिए बदले में हमें? बस एक प्यारा सा लाइक, तो इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर दो यार। सब्सक्राइब यार सभी की मांगे मैं पूरी करता हूँ, मेरी एक ही तो मांग रहती है कि सब्सक्राइब कर दो चैनल को, और जिन्होंने नहीं किया है कर दो यार, हाथ जोड़ के विनती है।